हेलो फ्रेंज गार्णिंग भी आर्ट एंड क्राफ्ट चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं आज मैं आपको मनी प्लांट की केर के बारे में कुछ टिप्स बताऊंगी कैसे इसकी सोईल मिक्सर हो कैसी लोकेशन ओ वाटरिंग इसकी फर्टिलाइजर एन मैं इसकी फर्टिलाइजर के बारे में बात करूंगी कैसे इसको इसकी ग्रोथ तेज की जाए ऐसी फर्टिलाइजर बताऊंगी जिससे ये बहुत तेज ग्रोथ करता है और फ्री की फर्टिलाइजर है वो भी और इसके पत वीडियो में अन्त तक तो अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट और शेयर करें और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप शेयर कि यो चैनल बिज़ित कर सकते हैं और इस तरह की और भी में अच्छी वीडियो डालती रहूंगी तो चलिए बात कर लेते हैं मनी प्लांट को वेल्डेन पसंद है इसकी सोयल में 40 परसेंट गार्डन सोयल 40 परसेंट को कोपीड 20 परसेंट बर्मी कमपोस्ट या कोई भी किचन बेस्ट कमपोस्ट और एक स्पून फंगी साइड पाउडर मिक्स करके लगाएं इस सोयल में अगर आप मनी प्लांट को लगाते हैं कभी भी आपका मनी प्लांट नहीं मरेगा बहुत अच्छा चलेगा अब बात कर लेते हैं इसकी लोकेशन के बारे में इसे ब्राइट लाइट में रखें शेट लविंग प्लांट है यह जा सुबह की एक या दो घंटे की दूप हो इससे ज्यादा फैढू की दूप में इसको ना रखें अगर दोपैर की दूप इसको ऊपार पड़े गी तो इसकी लेज तो इसकी जो लिव्ज में यह वैरिगेशन आप देख रहे हैं यह दूप थोड़ी बहुत इसको मिलती रहे उसी से आएगा देखिए जैसे यह थोड़ी तेज गर्मी है तो इससे लिव्ज यह बर्न होने लग जाती है यह मैंने इंडोर में रख रखा है प्लांट मदर प्ल सब्सक्राइब आप और इससे इसकी भूथ भी अच्छी होगी कद अब बात कर लेते हैं इसकी वाटरिंग दील कि मद्यक्ए समर का सीजन है इसको रोज वोटरिंग करें इसकी सोयल उपर से मौइस्ट रहनी चाहिए देखिए मेरी सोयल, कैसी है आपको दिखाती हूं बिल्कुल ऐसे सुखी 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 नहीं होनी चाहिए ऐसी यह मोईस्चर लविंग प्लांट है इसकी सुखी बना रहा है और इसको समय समय पर दिन में दो तिन वर मिस्टिंग करें ऐसे ताकि इस पर जो डस्ट आ जाती है वह रट जाए और इसकी पतियां लश ग्रीन शाइन करती रहें और इसको मोस्टिक पर लगाई अगर आप इसको इसकी पतियां बड़ी बड़ी चाहते हो कि बहुत बड़ा पत्ते हो जाएं देखिये मेरे मनी प्लांट के पत्ते कितने करते इसको बड़े बड़े पत्ते चाहते हैं तो आप इसको मस्टिक पर चड़ा एंच करें एसमें अरे ईरील रूट होती हैं क्यूंक देकि यह इसमें इरील रूट सैंटे कि अन्दर चली जाती हैं और मेरласт जालती से केम क्या लेते हैं चैजर की तो बेस्ट फर्टिलाइजर फ्री का फर्टिलाइजर वह आपको बताने वाली हूँ है इसको जो है आपको घर पे जब डाल-चाफल बनाते हो ऊसका उसको भिगो के जब रखते हो तो उसका पानी जो है आप एक बोटल में स्टोर कर लें अगर हम साथ के साथ यूज करते हैं तो वह इतनी इच्छी फर्टिलाइजर नहीं बनती हैं अगर हम उसको 2-3 दिन स्टोर करके रख लेते हैं उसमें खटी-खटी सी स्मेल आती है वही अच्छी फर्टिलाइजर होती है उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके डाइलूट करके तो आप वह इसमें दे देखें मैंने पहले से बना रखा है मैंने स्टोर कर रखा था आपको डी एई वही प्लांटर है इसमें डालती हूं यह थोड़ी कम और ज्यादा हो जाए फर्टिलाइजर तो प्लांट में कोई नुक्सान नहीं होता नाहीं प्लांट बहुत तेज होती है और इसकी प्रॉपोगेशन के बाद हम बात कर लें तो इसको देखू ऐसे नोड एरिया से कट कर लें कहीं से भी देखिए मैं यहां से कट कर रही हूं यहां से कर लेती हूं यह मैं नोड एरिया से कट कर रही हूं नोड एरिया से कट करके मैं ये नीचे की लीव अटालूँगी तो ये मेरे पास बोटल में पानी है तो इसमें मैं इसको डिप करके रख दूँगी इसकी धस-पंदा दिन में नोड एरिया जो है यहां से लीव हमने कट किया है वहां से जो है इसकी देखिए चोटी सी एरियल रूट पहले से निकली पड़ी आ है अगर इसको हम पानी में डालती है तो ये अच्छे से डिवल्प हो जाएगी और इसको फिर हम मिट्टी में बहुत अच्छे से मनी प्लंट चल जाता है और इसको सेंड में रिवर सेंड में कोकोपिट में गार्डन सोयल में या पानी में कैसे भी प्रोपोगेट आप कर सकते हो दिखिए एक मेरे यह डियाई वही प्लंटर है जिस में आपको दिखाते हूँ कैसे फानी में मैंने रूटम रूवल्क होई पढ़ी है देखिये कितने चीवर स्थे में यह मैंने पानी में लगा रख्या था प्लांट स्थो अगर आपको मेरी वीडियो ऊच्छ लगी हुई हो तो likely sound करें पर बैल आइकन को प्रेस करके और को प्लिक करें। यहीं को बाते हैं।